Reprimand का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Reprimand का इस्तेमाल नाउन और वर्ब दोनों तरीके से किया जाता है। नाउन के रूप में Reprimand का अर्थ होता है धमकी, फटकार, डांट, घुड़की, धिक्कार या झिड़की। वर्ब के रूप में Reprimand का अर्थ होता है धमकाना, घुड़कना, निंदा करना, फटकारना, धमकी देना, डांटना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी लापरवाही बिना फटकार के बीत गई तो आप कहेंगे his negligence passed without reprimand. His negligence passed without reprimand. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके बॉस ने उसे देर से आने के लिए फटकार लगाई तो आप कहेंगे his boss gave him a reprimand for being late. His boss gave him a reprimand for being late. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे अपने व्यवहार के लिए कड़ी फटकार मिली तो आप कहेंगे he received a severe reprimand for his behaviour. He received a severe reprimand for his behaviour.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।